आज हम बात करेंगे गोवा के MOPA Airport के बारे में। प्रधानमंत्री मोदी जी ने गोवा के MOPA Airport का इनॉग्रेशन किया है और इस एयरपोर्ट का नाम Manohar Parrikar जी के नाम के ऊपर रखा जाएगा। गौरतलब बात है कि बीजेपी लीडर Manohar Parrikar जी तीन बार गोवा के चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं। प्रधानमंत्री मोदी जी ने संडे यानी कि 11 दिसंबर 2022 को ये कहा है कि गोवा के न्यू MOPA Airport का नाम Manohar International Airport रखा जाएगा आफ्टर लेट Manohar Parrikar जी।
स्वर्गीय Manohar Parrikar जी के नाम पर रखा गया है।
Mopa International Airport का इनॉग्रेशन पीएम मोदी जी ने एयर कनेक्टिविटी और टूरिज्म बढ़ाने के लिए किया है। अगर हम Manohar Parrikar जी के बारे में बात करें तो ये बताना लाजमी होगा कि Manohar Parrikar जी भारतीय जनता पार्टी के एक हाईली रेप्यूटेड लीडर थे, जिन्होंने अपनी लास्ट पॉलिटिकल ड्यूटी गोवा के सीएम के तौर पर 14 मार्च 2017 से अपने डेथ तक निभाई। इससे पहले Manohar Parrikar जी 2000 से 2005 तक और 2012 से 2014 तक गोवा के सीएम रह चुके थे। अक्टूबर 2014 से मार्च 2017 तक Manohar Parrikar जी इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर के तौर पे भी कार्यरत थे। उन्हें पॉस्टुमस पद्म भूषण मिला है जनवरी 2020 में। अब अगर हम MOPA Airport की बात करें तो नवंबर 2016 में पीएम मोदी जी ने MOPA Airport का फाउंडेशन स्टोन रखा था। यह गोवा में सेकंड एयरपोर्ट होगा। पहला एयरपोर्ट गोवा का दाबोलिम है। इस ओकेजन पर बात करते हुए यूनियन मिनिस्टर ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने कहा कि पहली बार कंट्री में दो एयरपोर्ट किसी एक सिटी में स्टैब्लिश होने जा रहे हैं। अब अगर हम बात करें इंडिगो और गो फर्स्ट की, तो इन एयरलाइंस ने ये कहा है, इंडिगो का प्लान है कि वो 168 फ्लाइट स्टार्ट करे इस नए एयरपोर्ट से और गो फर्स्ट 42 फ्लाइट्स स्टार्ट करने की इच्छा रखता है। गवर्नमेंट का भी ये एफर्ट है कि इस तरह के टॉप नोच ट्रांसपोर्टेशन वो ना सिर्फ गोवा में दे बल्कि ऑल ओवर इंडिया में वो ट्रांसपोर्टेशन को बढ़ाए और अच्छा करे और इंफ्रास्ट्रक्चर भी इससे काफ़ी डेवलप होगा। एयरपोर्ट जो है इस आइडिया पर डेवलप हुआ है कि हमें सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रमोट करना है और इसके खर्च में अराउंड 2870 करोड़ लगेंगे। अब अगर हम इस बात को थोड़े से और आगे की तरफ देखें तो ये कहा जा रहा है कि ये जो नया इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पीपीपी मोड को प्रमोट करेगा और इसके साथ साथ यह नया एयरपोर्ट पणजी से, जो कि गोवा का कैपिटल है, 35 किलोमीटर दूर लोकेटेड है। और हम उम्मीद करते हैं कि जिस उम्मीद से इस एयरपोर्ट को बनाया जा रहा है, that is कि एयर टूरिज़्म और एयर कनेक्टिविटी और टूरिज़्म साथ में बढ़े, ये बढ़े और ना ही सिर्फ गोवा में बढ़े बल्कि ये एग्जाम्पल बने दूसरे राज्यों के लिए भी और वो भी कुछ इस तरह की चीज़ें करें। धन्यवाद।